Hello everyone, hope you all are fine. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम एग्ज़ाम पीडीएफ कैसे क्रिएट करेंगे और फिर उसे कैसे अपलोड करेंगे Microsoft Forms पर। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पीडीएफ क्रिएट करेंगे। उसके लिए हम यूज़ करेंगे क्लियर स्कैनर ऐप। सो सबसे पहले आप क्लियर स्कैनर ऐप को ओपन कर लेंगे। जैसे ही मैंने ऐप को ओपन किया तो मेरे पास दो ऑप्शंस आए। फर्स्ट है गैलरी का, सेकंड वन इज़ कैमरा। देखो, गैलरी का यूज़ आप तब करोगे जब आपके पास ऑलरेडी पिक्स क्लिक पड़ी हैं और आपको चूज़ करनी है, बट हमें तो पीडीएफ क्रिएट करनी है, तो हम किस पे क्लिक करेंगे? कैमरा पर। कैमरा पे क्लिक करके हम जितने भी हमारी शीट्स हैं उनको स्कैन कर लेंगे और उनकी पीडीएफ बना देंगे। एक बात का बच्चे ध्यान रखना है, जब आप अपनी पीडीएफ बनाओगे तो फर्स्ट पेज आप रोल नंबर स्कैन करोगे, उसके बाद आप अपनी शीट स्कैन करोगे। रोल नंबर स्कैन करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, उसके बिना आपका एग्ज़ाम एक्सेप्ट नहीं होता। ठीक है, तो पहला पेज जो है वो आपका रोल नंबर रहेगा, उसके बाद जो आपके एग्ज़ाम्स की शीट्स हैं आप उसको स्कैन करोगे। तो सबसे पहले हम क्लिक करेंगे किस पे? कैमरा पे। तो कैमरा पे क्लिक किया। जैसे ही हम कैमरा पे क्लिक करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा। अब हम अपनी शीट्स को स्कैन कर सकते हैं। देखो, शीट को प्रॉपरली स्कैन कर लिया। स्कैन करने के लिए ये जो राउंड बटन है मैंने उस पर क्लिक किया। अब एडजस्ट कर लेंगे जितनी शीट को हमें स्कैन करना है। देन ये टिक बटन पे हम क्लिक कर देंगे। अब देखो, फर्स्ट पेज हमारा स्कैन हो गया। अब देन दोबारा यहाँ पे क्लिक कर देंगे टिक पे। तो देखो बच्चे, फर्स्ट पेज हमारा स्कैन हो गया। अब जैसे हमने फर्स्ट पेज स्कैन किया है, इसी तरीके से बाकी पेजेस को भी हम स्कैन कर लेंगे। फिर से उसी वे में फिर से कैमरा पे क्लिक करेंगे।
ये आपका सेकंड पेज सपोज़, तो आपने इसको चूज़ किया, फिर से राउंड बटन पे क्लिक। अब देखो इसको पू-, पूरा सिलेक्ट करने के लिए इस पर क्लिक करा, अब एडजस्ट किया, फिर टिक पे क्लिक, और ये सेकंड पेज मेरा स्कैन हो गया। ओके, इसी तरीके से बच्चे आपके जितने भी, अ, शीट्स होंगी आप उसे स्कैन कर लोगे। वही दोबारा बात नोट करना है कि फर्स्ट पेज आपका क्या होगा, रोल नंबर, उसके बाद आप बाकी शीट्स को स्कैन करोगे। इसके बाद ऐसे ही मतलब सारी, अ, पिक्स, अ, सारी जो आपकी शीट्स हैं उसकी पिक क्लिक करने के बाद आप इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे, because अब हमें इसे स्टोर करना है। क्लिक किया तो यहाँ पर बच्चे लास्ट में आपके पास ऑप्शन आ रहा है सेव टू स्टोरेज, तो आप इस पर क्लिक करोगे। क्लिक किया तो आपके पास कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। अब देखो शेयर एज पीडीएफ कि ये पीडीएफ है, file name document, by default file name document होगा, बट आपको फाइल नेम क्या रखना है, अपना यूनिवर्सिटी रोल नंबर। देखो बच्चे सिर्फ यूनिवर्सिटी रोल नंबर, ना आपका नेम, ना सब्जेक्ट का नेम, ना कॉलेज रोल नंबर, ना डीएचई रोल नंबर, सिर्फ यूनिवर्सिटी रोल नंबर। सपोज आपका यूनिवर्सिटी रोल नंबर है one eight double zero nine six seven eight, तो आपने फाइल नेम क्या रख दिया, one eight double zero nine six seven eight. ये ध्यान रखना कि जो यहाँ पे आप टाइप करो यूनिवर्सिटी रोल नंबर वो करेक्ट हो, because आपकी इसी से अटेंडेंस लगती है और अगर ये गलत हुआ तो आपकी एब्सेंट लग सकती है। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट है पासवर्ड। बच्चे आपको इसको टच नहीं करना, आपको अपनी पीडीएफ पे पासवर्ड नहीं लगाना। अगर आप इस ऑप्शन को यूज़ करोगे तो आपकी पीडीएफ पर पासवर्ड लग जाएगा और हम उसे ओपन नहीं कर पाएंगे, और ओपन नहीं कर पाएंगे तो आपका एग्ज़ाम कैसे एक्सेप्ट होगा। तो आपको पासवर्ड वाले ऑप्शन को चूज़ नहीं करना या यूज़ नहीं करना। नेक्स्ट है स्टोरेज फोल्डर। बच्चे जैसे आपके घर में कोई चीज़ आती है, लाइक आप कोई चीज़ बाय करके लाते हो, सपोज़ आपने चिप्स लेकर आया, ठीक है, तो अब आपको ये डिसाइड करना होता है ना कि आप उसको कहाँ पर रखोगे, यानी थ्री रूम्स है सपोज़, तो आप उसको रूम वन में रखोगे। अब सपोज़ आपको उसको स्टोर करना है, आप बहुत सारे लेके आए हो, आपको स्टोर करना है, तो आप रूम वन में रखोगे, रूम टू में रखोगे या रूम थ्री में रखोगे। इसी तरीके से अब हमें ये डिसाइड करना है कि ये जो पीडीएफ है उसे हमें कहाँ स्टोर करना है, स्टोरेज फोल्डर कहाँ रहेगा। ठीक है, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम क्लिक करेंगे ये थ्री डॉट्स पर। थ्री डॉट्स पे क्लिक किया, उसके बाद ये थ्री लाइंस पे जाओगे आप। अब हमें ये डिसाइड करना है बच्चे कि मुझे इस पीडीएफ को अपने फ़ोन में सेव करना है या एसडी कार्ड। तो मुझे इसको अपने फ़ोन में सेव करना है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगी। अब फ़ोन पे क्लिक किया मैंने तो वो पूछ रहा है कौन से फोल्डर में मुझे इसको सेव करना है। तो आप किसी भी फोल्डर जो आपके ऑलरेडी बने हुए हैं उसमें उसको सेव कर सकते हो, बट क्लैरिटी के लिए कि मुझे जब मैं फॉर्म फिल करूँ चूज़ करने में आसानी हो, मैं एक नया फोल्डर क्रिएट कर लेती हूँ जिसमें ये पीडीएफ मैं स्टोर कर दूँगी। तो मैं नया फोल्डर बनाती हूँ। तो मैंने नया फोल्डर बनाया बीलो, बीलो सपोज़ ये मेरा बीलो का एग्ज़ाम है, बीलो एग्ज़ाम, ठीक है, और मैं ओके पे क्लिक कर देती हूँ, सॉरी, ठीक है। अब मैंने ओके पे क्लिक किया तो एक नया फोल्डर बन गया बीलो एग्ज़ाम। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे असेस देना पड़ेगा इस फोल्डर को कि इस फोल्डर में वो फाइल सेव हो जाए। तो मैं इस पर क्लिक करूँगी अलाउ असेस, कि मैं अलाउ करती हूँ कि इस फोल्डर में मेरी फाइल सेव हो जाए। मैंने क्लिक किया अलाउ असेस, अलाउ। तो अब वो क्या कह रहा है, देखो ध्यान से देखो, स्टोरेज फोल्डर बीलो एग्ज़ाम, कि ये पीडीएफ जो है वो कहाँ पे सेव होगी, बीलो एग्ज़ाम वाले फोल्डर में। समझे बच्चे इसके पीछे का लॉजिक? अब हम क्लिक कर देंगे। अब हमने उसको बता दिया ना कि ये फाइल कहाँ स्टोर करनी है, ये वाले फोल्डर में। अब क्लिक करेंगे किस पे, सेव टू स्टोरेज, सेव कर दो। अब ये फाइल हो गई स्टोर, ठीक है। अब हमारी पीडीएफ क्रिएट होगी। अब हम फॉर्म फिल करेंगे। फॉर्म आपके साथ व्हाट्सएप पे शेयर किया जाएगा। आप जो लिंक है उस पर क्लिक करोगे।
जैसे ही बच्चे आप लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके पास फॉर्म ओपन हो जाएगा। सबसे पहले तो जैसे ही बच्चे आपके पास फॉर्म ओपन हो, आपने देखना है कि वहाँ पर आप ही का नेम लिखा आ रहा है। देखो यहाँ पे लिखा है ना हाय नैन्सी, because इस फ़ोन में मेरी आईडी लॉगिन है। तो आपको ये देखना है कि यहाँ पे आपका ही नेम है। और एक बार एग्ज़ाम से पहले आपको ये भी इंश्योर करना है, आप टीम्स ऐप पे भी देखोगे, टीम्स ऐप ऐप ओपन करके, ठीक है, ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके, और ये जो अब यहाँ पे आपने ये देखना है कि यहाँ पर आप ही का नेम लिखा आ रहा है। अब जैसे इस पर क्लिक करते हैं, अब देखो यहाँ पे मेरा नेम लिखा आ रहा है और मेरी आईडी लिखी आ रही है। अब आपने ये इंश्योर करना है टीम्स ऐप ओपन करके कि यहाँ पर आप ही का नेम हो और ये जो आईडी है वो भी आप ही की हो। आपकी आईडी में आपका रोल नंबर गिवन होगा, तो आपको देखना है कि आप ही का रोल नंबर है, because कई स्टूडेंट्स ने अपनी फ्रेंड्स की आईडी लॉगिन कर रखी है। और बच्चे ये ध्यान रखना कि आपका एग्ज़ाम आपकी अपनी आईडी से ही एक्सेप्ट होगा, किसी और आईडी से एक्सेप्ट नहीं होगा। तो एग्ज़ाम से पहले आप ये इंश्योर कर लोगे कि आपके फ़ोन में आप ही की आईडी लॉगिन है, ठीक है। कैसे इंश्योर करोगे? नेम आपका होना चाहिए यहाँ पे और यहाँ पे रोल नंबर आपका होना चाहिए। और जब आप फॉर्म ओपन करो तो यहाँ पे आपका नेम लिखा आना चाहिए। अगर बच्चे यहाँ पे किसी और का नेम लिखा आ रहा है तो इसका मतलब आपके फ़ोन में किसी और की आईडी लॉगिन है और किसी और की आईडी से आपका एग्ज़ाम एक्सेप्ट नहीं होगा, ठीक है। अब हम फॉर्म फिल करते हैं। बच्चे फॉर्म बहुत ही ध्यान से फिल करना है, हर चीज़ को दस बार वेरीफाई करके आपने लिखना है, ठीक है। अपना नेम ध्यान से, माइक्रोसॉफ्ट आईडी, जो माइक्रोसॉफ्ट आईडी आपको एग्जैक्ट फिल करनी है, जो आपकी एग्जैक्ट है ना, वहाँ पे डॉट है, कैप्स में है, जो जो चीज़ें बिल्कुल एग्जैक्टली आप वो आईडी फिल करोगे ध्यान से। बीकॉम, कौन सी आईडी है माइक्रोसॉफ्ट वाली? बीकॉम जनरल, ठीक है, जो भी आपकी आईडी है वो प्रॉपरली फॉलो यहाँ पे मेंशन करोगे। मैंने तो अभी ऐसे ही बीकॉम जनरल लिख दिया ना, आप प्रॉपरली यहाँ पे अपनी आईडी लिखोगे। ध्यान रखना यहाँ पे जीमेल आईडी नहीं लिखनी, यहाँ पे वो आईडी लिखनी है जो आपको कॉलेज से अलॉट हुई है। B com general at the rate on Microsoft dot At the rate D A V Y N R वाली, ठीक है, ये वाली यहाँ पे आपको एग्जैक्टली आईडी मेंशन करनी है। Next is university roll number, फिर आप अपना यूनिवर्सिटी रोल नंबर मेंशन करोगे। ये भी बच्चे बहुत ध्यान से आपको मेंशन करना है, कुछ भी मेंशन कर दो, one eight double zero six eight, मतलब कुछ जो भी है आपका वो आप ध्यान से, बहुत ही ध्यान से, मैंने तो रैंडमली कुछ भी मेंशन किया है। Next is D H roll number, फिर आप अपना D H roll number type करोगे। उसके बाद डेट, ये आपको बाय डिफ़ॉल्ट बस सिलेक्ट करना होगा। ये ऑलरेडी आप shift session, shift evening, paper name, question paper code, course name, बस टैप करना है आपको, कुछ भी लिखना नहीं है, ऑलरेडी मेंशनड होगा सब। आपको बस मेंशन करना है name, Microsoft email ID, university roll number and D H roll number, और आप ये सारी फील्ड्स बहुत ही ध्यान से फिल करोगे, ओके। उसके बाद लास्ट और बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारी फील्ड अपलोड फाइल। अब हमें फाइल को अपलोड करना है, तो सबसे पहले टैप करेंगे इस पर, फाइल्स, फाइल्स में था ना। अब देखो बच्चे, हमने कहाँ सेव किया था। अब देखो ये ध्यान रखना है, जहाँ पर हमने पीडीएफ को सेव किया था हमें उसको वहीं से पिक करना है। जैसे मैंने बताया था कि अगर आप कोई चीज़ लेके आए हो तो वो, और आपके घर में तीन रूम्स हैं, तो आपने रूम वन में अगर वो चीज़ रखी है तो आपको वो रूम वन से ही पिक करनी है, ठीक है। अगर रूम, अगर रूम वन में चीज़ रखी है तो उसको निकाल, उठाना भी वहीं से है। अगर आप दूसरे रूम्स में उसको ढूंढोगे तो वो आपको नहीं मिलेगी। तो हमने कहाँ सेव किया था, सबसे पहले जैसे हमने सेव किया था ना वैसे हम उसे ढूंढेंगे। थ्री डॉट्स पे क्लिक किया, हमने सेव किया था फ़ोन में, तो इस पे टैप करेंगे। किस में सेव किया था हमने बच्चे, हमने सेव किया था बी लॉ एग्ज़ाम। अब यहाँ पे हम फोल्डर ढूंढते हैं, बी लॉ एग्ज़ाम, ये देखो ये हमें फोल्डर मिल गया बी लॉ एग्ज़ाम। अब इस पर क्लिक किया, यही रखा था हमने पीडीएफ का नेम। और देखो टाइम भी, टाइम भी देख लिया करो, because हो, हो सकता है कई बच्चे ना गलत पीडीएफ अपलोड कर देते हैं। तो ये टाइम देखो वन फाइव पी एम, ये पीडीएफ का बन लिया वन फाइव पी एम, मतलब राइट पीडीएफ है। अब इस पर आपने टैप किया, ये सिलेक्ट हो गई, अब ये अपलोड हो जाएगी। देखो अब ये पीडीएफ अपलोड होगी, ठीक है बच्चे। बस मेन बात ये है बच्चे, जहाँ पर आप पीडीएफ को स्टोर करोगे आप उसे वहीं से पिक करोगे, ये बात समझो बस।
आपने देखा जहाँ हमने उसको सेव किया हमने वहीं से उसको पिक किया। समझे ना बात को कि अगर आपने रखा ही उसे किसी और रूम में है तो आप उसको किसी दूसरे रूम से कैसे फाइंड आउट कर सकते हो ना। Then send me an email और फिर मैं क्लिक करूँगी सबमिट पर। Thanks, अब मेरा जो रिस्पॉन्स है बच्चे वो सबमिट हो गया। ओके, अब हमारा फॉर्म जो है वो सबमिट हो गया। अब हम एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। ये जो फॉर्म है इस पर हम दोबारा से क्लिक करेंगे। देखो अब जैसे हमने दोबारा से क्लिक किया तो वो कह रहा है your response has already been submitted. एक आईडी से बच्चे एक ही रिस्पॉन्स जो है वो सबमिट हो पाएगा, तो वो आपको दोबारा फॉर्म फिल करने की परमिशन नहीं देगा। That means अब हमारा फॉर्म सबमिट हो चुका। एक और बात स्टूडेंट्स, एग्ज़ाम से पहले आप अपने गूगल क्रोम की हिस्ट्री भी डिलीट कर दोगे, because कई बार फॉर्म फिल करने में उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो आप क्रोम ओपन करोगे, फिर ये थ्री डॉट्स, हिस्ट्री, अब देखो जो जो मैंने सर्च किया हुआ है लास्ट टाइम वो सब दिखा रहा है। तो मुझे clear browsing data, advanced, time range, अब मुझे कब की हिस्ट्री डिलीट करनी है तो यहाँ पे ऑल टाइम, मतलब सारी हिस्ट्री मुझे डिलीट करनी है। Browsing history, cookies and site, ठीक है, ये थ्री ऑप्शंस आप चूज़ कर लोगे। उसके बाद क्लियर डाटा, क्लियर। देखो अब जो मेरी हिस्ट्री है वो क्लियर हो गई है, ठीक है। और अगर बच्चे किसी बच्चे को मतलब जब आप व्हाट्सएप पे ओपन करो लिंक, उसमें प्रॉब्लम आए या फिर फॉर्म ओपन ना हो, तो आपने क्या करना है, आपने लिंक लेना है, उसे कॉपी करना है, कॉपी पे क्लिक किया और जाकर गूगल पे उसे पेस्ट कर देना है। वो ऑटोमेटिकली गूगल क्रोम में ओपन हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है, तो इससे जो वो आपका फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। कई बार आपसे साइन इन मांगेगा तो आप यहाँ पे वही आईडी लिखोगे बच्चे जो आपको कॉलेज से अलॉट हुई है माइक्रोसॉफ्ट आईडी। फिर नेक्स्ट करोगे और फिर पासवर्ड डालोगे तो वो जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, होप आपको ये सब क्लियर होगा। All the very best for your exams. Thank you so much for your attention. Have a nice day.